नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। मित्रों, reet 2021 हेतु Psychology का पेपर नंबर 54 लेकर आया हूं। यहां पर पेपर नंबर नहीं डाला है, थोड़ी देख लीजिएगा इसको। पेपर नंबर चौवन है ये। इसके पहले तिरपन टेस्ट हम कर चुके हैं Psychology के। तो यहाँ पर बीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, लेवल एक, लेवल दो और अन्य सभी शिक्षक भर्ती हेतु, चाहे वो केंद्र लेवल पे हो चाहे वो राज्य लेवल पर हो। साथियों, पहला क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न नंबर एक है, बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था है। विकल्प है सात से बारह वर्ष तक, बारह से वयस्क तक, दो से सात वर्ष तक और जन्म से दो वर्ष तक। तो जीन पियाजे का जो सिद्धांत है, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, उससे क्वेश्चन लिया गया है। क्वेश्चन कह रहा है बालक की जो सोच है वो अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव, मूर्त अनुभव और उसके जो प्रत्यय होते हैं उससे होती है बालक की सोच। तो मूर्त सोच है वो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में रहेगी। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था मतलब सात से बारह वर्ष या सात से ग्यारह वर्ष भी आप इसको कह सकते हो। मतलब बालक सामने जो चीज़ होगी उसके बारे में ज़्यादा सोचता है। तो पहला विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर एक में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर दो की ओर। साथियों, प्रश्न नंबर दो है, ये देखिए, वैयक्तिक भिन्नता का क्या अर्थ है। वैयक्तिक भिन्नता का नाम आप सभी ने सुन रखा होगा, लेकिन इसका अर्थ क्या होता है। दो व्यक्तियों में जो शारीरिक भिन्नता होती है वही वैयक्तिक भिन्नता है, या कोई भी दो व्यक्तियों में शारीरिक मानसिक योग्यता, शारीरिक और मानसिक योग्यता और संवेगात्मक दशा में समान और एक जैसे नहीं होते हैं। तीसरा विकल्प है, दो या दो से अधिक व्यक्ति शारीरिक मानसिक योग्यता में से एक में समान अवश्य होते हैं और इनमें से कोई नहीं। तो वैयक्तिक विभिन्नता कहती है कि कोई भी दो व्यक्ति, चाहे कोई भी हो, शारीरिक योग्यता है, मानसिक योग्यता है, संवेगात्मक दशा है, किसी न किसी में तो भिन्न होते ही हैं, इनमें से साथियों एक जैसे नहीं होते हैं। यही वैयक्तिक भिन्नता होती है। चाहे उनका जन्म एक ही साथ हुआ है, चाहे वो जुड़वा बच्चे हो, लेकिन उनमें कहीं ना कहीं भिन्नता देखने को जरूर मिल जाएगी। या तो शारीरिक भिन्नता मिल जाएगी, मानसिक मिलता है, मिल सकती है, संवेगात्मक और अन्य भी है, जैसे सामाजिक भिन्नता भी मिल सकती है। इस प्रकार से सांस्कृतिक, नैतिक कई सारी चीज़ें होती है साथियों। तो यहाँ पर एक जैसे वो नहीं होते हैं। सेकंड विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर दो में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तीन की ओर।
हार्वर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत किस पर बल देता है? शिक्षार्थियों में अनुबंधित कौशलों पर, सामान्य बुद्धि पर, विद्यालय में आवश्यक समान योग्यताओं पर और प्रत्येक व्यक्ति की विलक्षण योग्यताओं पर। तो गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत तो आप सभी ने पढ़ रखा होगा। ये सिद्धांत, इसमें इन्होंने क्या किया, अनेक प्रकार की बुद्धि बताई है। अब साथियों, ये जो सिद्धांत है अनेक प्रकार की बुद्धि बताने के कारण ये प्रत्येक व्यक्ति की विलक्षण योग्यताओं पर बल देता है कि सभी व्यक्तियों में अलग-अलग कुछ ना कुछ विशिष्ट क्षेत्र में सबकी विशिष्ट बुद्धि जरूर होती है। इसलिए चौथा विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर तीन में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चार की ओर। साथियों, प्रश्न नंबर चार है, निम्न में से कौन सा मूल्यांकन का प्रकार नहीं है? मानक, निर्माणात्मक, योगात्मक और सीसी। तो सीसी का नाम सभी ने सुन रखा होगा, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, जो कि मूल्यांकन का ही एक प्रकार है। योगात्मक और निर्माणात्मक सब सुन रखे होंगे सभी ने, योगात्मक मूल्यांकन के और निर्माणात्मक मूल्यांकन के। निर्माणात्मक मूल्यांकन को साथियों रचनात्मक मूल्यांकन भी कहते हैं, जो कभी भी लिया जाता है। जैसे छात्रों से प्रश्न पूछ रहे हैं आप, बेटे बेटे अंत्याक्षरी करवा रहे हैं, खेल खिलवा रहे हैं, मौखिक अभ्यास करवा रहे हैं, कई सारी चीज़ें। तो ये निर्माणात्मक या रचनात्मक मूल्यांकन योगात्मक सत्र के अंत में लिया जाता है, जबकि मानक मूल्यांकन नहीं होता है। मानकता तो मूल्यांकन की विशेषता है साथियों, क्या है? विशेषता, प्रकार नहीं है। इसलिए प्रथम विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर चार में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पाँच की ओर। पांचवा क्वेश्चन, मनोवैज्ञानिकों के अनुसार निम्न में से किस विधि द्वारा मूल प्रत्ययों में परिवर्तन लाया जा सकता है? सहसंबंध, मार्गांतीकरण, विलयन और नवीनीकरण। तो मैंने कई बार पढ़ा रखा है आपको कि जब भी मूल प्रत्ययों में अगर कुछ भी परिवर्तन लाना है, ठीक है, उसमें कुछ भी संशोधन यदि आप करना चाहते हो तो वो सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ के द्वारा होता है, वो है मार्गांतीकरण, या इसको शोधन भी कहा जाता है साथियों। शोधन या मार्गांतीकरण के द्वारा मूल प्रत्ययों में कुछ मात्रा में परिवर्तन लाया जा सकता है। सेकंड विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर पाँच में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर छः की ओर। तो साथियों छठा क्वेश्चन देखेंगे। प्रश्न नंबर छः है, अधिगम की प्रक्रिया में प्रेरणा शिक्षार्थियों को दिशाहीन बनाती है, शिक्षार्थियों में सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न करती है, शिक्षार्थियों की स्मृति को तेज करती है, या पुराने तथा नए ज्ञान में अंतर स्पष्ट करती है। ये चार विकल्प है। तो अधिगम की प्रक्रिया में प्रेरणा क्या करती है? दिए गए चारों विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो आपके अनुसार सही हो।
फिर इसका राइट आंसर बता दिया जाएगा। तो साथियों देखिएगा, शिक्षार्थियों की स्मृति को तेज करेगी, ये तो बिल्कुल ही गलत हो गया। अभिप्रेरणा से स्मृति तेज नहीं होती है, ठीक है। शिक्षार्थियों को दिशाहीन भी नहीं बनाती, अभिप्रेरित है तो दिशाहीन क्यों बनेंगे, बल्कि क्या करती है अभिप्रेरणा, जो शिक्षार्थी जो छात्र होते हैं उनमें सीखने की जिज्ञासा ये उत्पन्न करती है। साथियों बालक सीखने के लिए तत्पर हो जाता है यदि वो अभिप्रेरित होता है तो। आपका जो सेकंड विकल्प है प्रश्न नंबर छः में वही राइट आंसर है। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सात की ओर। सातवां क्वेश्चन है, चिंतन अनिवार्य रूप से एक संज्ञानात्मक गतिविधि है, मनोगतिक प्रक्रिया है, मनोवैज्ञानिक परिघटना है और भावात्मक व्यवहार है। तो चिंतन का नाम सभी ने सुन रखा होगा। चिंतन मनोगतिक प्रक्रिया नहीं होती है साथियों, ठीक है, ना ही भावात्मक व्यवहार होता है, ना ही मनोवैज्ञानिक परिघटना होती है, बल्कि चिंतन क्या होता है, संज्ञानात्मक गतिविधि, ज्ञान से संबंधित गतिविधि ही चिंतन है, ठीक है, संज्ञानात्मक गतिविधि है चिंतन। आपका प्रथम विकल्प सही है प्रश्न नंबर सात में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर आठ की ओर। तो साथियों प्रश्न नंबर आठ पे आते हैं। बाह्य आभास के आधार पर व्यक्तित्व का वर्णन कहा जाता है। गहन दृष्टिकोण, मानकीय दृष्टिकोण, प्रेक्षणात्मक दृष्टिकोण और सतही दृष्टिकोण। तो बाह्य आभास के आधार पर व्यक्तित्व का वर्णन क्या कहेंगे? प्रश्न नंबर आठ का सही विकल्प बताइए। साथियों इसका जो राइट आंसर है, देखिए बाह्य आभास मतलब बाहर से जो आपको दिखाई देता है, ठीक है, उसको कहा जाता है सतही दृष्टिकोण। सतही, सतह मतलब बाहर का, बाहर का जो आपको दिखाई देता है उसके आधार पर यदि आप व्यक्तित्व के एक निश्चित बता देते हो कि भाई इसका व्यक्तित्व ऐसा है, तो फिर उसको ही सतही दृष्टिकोण कहा जाता है। आठवें क्वेश्चन में फोर्थ विकल्प राइट है साथियों। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर नौ की ओर। नौवां क्वेश्चन, रिक्त स्थान मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद का परिणाम है तनाव, पिछड़ापन, डिसलेक्सिया और इनमें से कोई नहीं। देखिएगा मस्तिष्क की संरचना और कृत्यों में विभेद, कृत्यों, कृत्य मतलब क्या होता है, क्रिया है। मस्तिष्क कुछ और कह रहा है, क्रिया कुछ और ही हो रही है, तो ये डिसलेक्सिया के कारण होता है। किसके कारण होता है ये? डिसलेक्सिया के कारण। आपका जो थर्ड विकल्प है, पठन संबंधी विकार भी जिसको कहा जाता है साथियों, पठन वैकल्य भी कहा जाता है इसको, डिसलेक्सिया को। ये मस्तिष्क की संरचना और कृत्यों में विभेद इसके कारण ही होता है। थर्ड विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर नौ में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर दस की ओर। दसवां क्वेश्चन है, उपलब्धि अभिप्रेरणा है, सफलता व असफलता को समान रूप से स्वीकार, स्वीकारने को तत्परता, स्वीकारने की तत्परता है, सॉरी है ना।
बिना विचारे जल्दबाजी में कार्य करने की प्रवृत्ति, चुनौतीपूर्ण कार्य करने में डटे रहने की प्रवृत्ति और असफलता से बचने की प्रवृत्ति। तो उपलब्धि अभिप्रेरणा डेविड मैकलेलैंड का नाम आप सभी ने सुन रखा होगा साथियों। उपलब्धि अभिप्रेरणा के संदर्भ में डेविड मैकलेलैंड के द्वारा बताया गया था और कहा था, चलो क्या कहा था पहले तो हम वो बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पहले आंसर दीजिए। तो देखिएगा, असफलता से बचने की प्रवृत्ति को उपलब्धि अभिप्रेरणा नहीं कहते हैं, ना ही बिना विचारे जल्दबाजी में जो कार्य करता है उसको भी उपलब्धि अभिप्रेरणा कहते हैं। अब यहाँ पर आपका प्रथम और थर्ड विकल्प सही है, मतलब प्रथम और थर्ड विकल्प बचा है सही, तो दोनों में से एक का चुनाव करना है, तीसरा सही है या प्रथम सही है। प्रथम कह रहा है सफलता व असफलता को समान रूप से स्वीकारना और तीसरा कह रहा है चुनौतीपूर्ण कार्य में डटे रहना। तो साथियों, जिन लोगों के अंदर उपलब्धि अभिप्रेरणा होती है, यूँ नहीं है कि उन अगर वो असफल हो गए तो उसको भी समान रूप से स्वीकारेंगे, नहीं, बल्कि वो मुख्य इसकी विशेषता क्या होती है कि जो चुनौतीपूर्ण कार्य होते हैं उसमें ये डटे रहते हैं, उससे पीछे नहीं हटते हैं, ठीक है, घबराते नहीं हैं, उनको प्राप्त करना चाहते हैं। थर्ड विकल्प आपका सही रहेगा दसवें क्वेश्चन में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर। तो साथियों, प्रश्न नंबर ग्यारह आपके आता है, शिक्षण को अधिगम में कैसे बदला जा सकता है? शिक्षण को अधिगम में कैसे बदलोगे? आप शिक्षक हो, बच्चों को पढ़ा रहे हो, तो वो जो शिक्षण करवा रहे हो उसको अधिगम में बदलना है। परीक्षाओं का आयोजन करके, रटने की प्रवृत्ति को प्रोत्साहित करके, समान शिक्षण पर बल देकर और बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र को अपनाकर। तो ग्यारहवें क्वेश्चन में कौन सा विकल्प, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, बताइए। प्रश्न नंबर ग्यारह में साथियों, शिक्षण को अधिगम में यदि आपको बदलना है तो बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र को अपना करके आप शिक्षण को अधिगम में बदल सकते हो। बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का मतलब क्या होता है? जिसमें बालक सक्रिय रहता है, सक्रिय भूमिका में रहकर किसी चीज को पढ़ता है, तो वो ही क्या है, अधिगम है। शिक्षण को अधिगम में आप ऐसे बदल सकते हो। बाकी रटने को, रटने की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन देना तो बिल्कुल ही गलत है। परीक्षा, परीक्षाओं का आयोजन करके भी आप शिक्षण को अधिगम में नहीं बदल सकते। ओनली फोर्थ विकल्प है ग्यारहवें क्वेश्चन में सही। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर बारह की ओर। बारहवां क्वेश्चन आपके आता है, लंबाई, भार तथा त्वचा का रंग, पैर, आंखों एवं बालों का रंग में विविधता तथा विचलन को कहते हैं। भावनात्मक अंतर, भौतिक अंतर, मानसिक अंतर और इनमें से सभी। तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए कि लंबाई है, भार मतलब वजन है, त्वचा का रंग की कोई गोरा है कोई काला होता है, उसके जो पैर है, आंखें हैं, बालों का रंग है, इनमें जो अलग-अलग आपको विविधता दिखाई देती है उस अंतर को, उस विचलन को क्या कहा जाता है? बारहवें क्वेश्चन में राइट आंसर है, उसको भौतिक अंतर कहा जाता है। भौतिक मतलब बाहरी, जो दिखाई देता है। जैसे कोई कहता है कि ये लंबा है, ये छोटा है, इसका वजन ज़्यादा है, इसका वजन कम है, इसकी त्वचा का रंग गोरा है, इसकी त्वचा का रंग काला है, इसकी आंखों का रंग नीला है, ये नीली नीली आंखें, सुना होगा आप सभी ने। तो ये सभी जो चीज़ें बाहर से दिखाई देती है ये भौतिक अंतर के अंतर्गत आती है साथियों। यहाँ पर सेकंड विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर बारह में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेरह की ओर। तेरहवां क्वेश्चन आपके आता है, अधिगम समृद्ध होगा, अधिगम समृद्ध होगा यदि, कब होगा? शिक्षकों द्वारा विविध प्रकार के व्याख्यान व स्पष्टीकरण का प्रयोग शिक्षण में किया जाए, कक्षा में नियमित अंतराल पर परीक्षण लिया जाए, कक्षा में वास्तविक घटनाओं के उदाहरणों के माध्यम से शिक्षण कार्य किया जाए और कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सहायक सामग्री का प्रयोग करना। चारों ही उलझे हुए ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि आपको ऐसा लगेगा कि सारे ही सही है, लेकिन सही तो एक ही है, बाकी तीन तो हम यहाँ गलत करेंगे। देखिएगा अधिगम समृद्ध कब होगा साथियों? पहला कह रहा है शिक्षकों द्वारा विविध प्रकार के व्याख्यान व स्पष्टीकरण का प्रयोग शिक्षण में किया जाए, बिल्कुल शुद्ध लग रहा है, सही लग रहा है। दूसरा है कक्षा में नियमित अंतराल पर परीक्षण लिए जाए, ये भी सही लग रहा है, लेकिन ये थोड़ा कम सही लग रहा है पहले से। तीसरा है कक्षा में वास्तविक घटनाओं के उदाहरण के माध्यम से शिक्षण कार्य किया जाए और कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सहायक सामग्री का प्रयोग किया जाए। तो साथियों ज़्यादा से ज़्यादा सहायक सामग्री का प्रयोग करने से अधिगम समृद्ध नहीं होता है, ठीक है। ये भी, ये उतना सही नहीं है, सही होता तो है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं। अब हमारे यहाँ पर एक तो प्रथम विकल्प है और एक थर्ड विकल्प है, इन दोनों की अगर हम तुलना करें तो यहाँ पर तो क्या है, विविध प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण शिक्षण में प्रयोग हो रहे हैं, और तीसरे में क्या हो रहा है, जो वास्तविक घटनाएं हैं उनके उदाहरण के माध्यम से शिक्षण कार्य किया जाए, कक्षा में वास्तविक घटनाओं के उदाहरण के माध्यम से शिक्षण कार्य किया जाए, ये चीज क्या हो जाती है, मूर्त हो जाती है। छात्र मूर्त रूप से उस चीज को देख करके सीखता है। और यहाँ पर व्याख्यान और स्पष्टीकरण हो रहा है, लेकिन उदा वास्तविक उदा घटनाओं के जो उदाहरण हैं वो मूर्त चीजें होती है, इसलिए यहाँ पर आपका जो सही आंसर है, आपकी जो प्रथम चॉइस है वो रहेगी थर्ड विकल्प। कक्षा में वास्तविक घटनाओं के उदाहरण के माध्यम से शिक्षण कार्य किया जाए तब सबसे ज्यादा अधिगम समृद्ध होगा। थर्ड विकल्प सही है, बाकी प्रथम भी गलत तो नहीं है, लेकिन इनमें से अगर चुनाव करना पड़े तो थर्ड विकल्प ही आपका बेस्ट आंसर रहेगा। कमेंट कर सकते हो तेरहवें क्वेश्चन के लिए, बट मेरे अनुसार बिल्कुल थर्ड विकल्प राइट है, बुक के अनुसार भी थर्ड ही राइट है, बट आप फिर भी इसके लिए कमेंट करके जा सकते हो, ठीक है। प्रश्न नंबर चौदह देखेंगे साथियों, चौदहवा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा स्टर्नबर्ग के त्रितंत्रीय सिद्धांत का एक रूप है? प्रायोगिक बुद्धि, संसाधन पूर्ण बुद्धि, गणितीय बुद्धि और व्यावहारिक बुद्धि। तो स्टर्नबर्ग का जो सिद्धांत है त्रितंत्रीय सिद्धांत बुद्धि का, इसमें इन्होंने बुद्धि के तीन घटक बताए हैं। अब उन तीन घटकों में से यहाँ पर एक घटक कौन सा है साथियों, मतलब कौन सी बुद्धि का प्रकार बताया है? तो देखो इन्होंने प्रायोगिक बुद्धि नहीं बताई है, ना ही इन्होंने संसाधन पूर्ण बुद्धि बताई है और ना ही गणितीय बुद्धि बताई है, बल्कि इन्होंने व्यवहारिक बुद्धि का उल्लेख किया है तीन में से एक प्रकार के अंतर्गत। तो यहाँ आपका जो फोर्थ विकल्प है चौदहवें क्वेश्चन में, वही राइट आंसर है। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर। पंद्रहवा क्वेश्चन साथियों, प्रश्न नंबर पंद्रह है, संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा संभावित है? संज्ञानात्मक विकास संभावित मतलब वो चीज कि इसके द्वारा संज्ञानात्मक विकास होता है। पहला है प्रासंगिक और हर संभव रूप में सुनियोजित परीक्षाओं को आयोजित करके। दूसरा है पारंपरिक तरीकों को सुदृढ़ करने वाली गतिविधियों को प्रस्तुत करके। तीसरा है एक समृद्ध और विविध वातावरण प्रदान करके। और चौथा है सहयोगात्मकता की अपेक्षा वैयक्तिक गतिविधियों पर अधिक ध्यान केंद्रित करके। तो संज्ञानात्मक विकास किसके द्वारा सबसे ज्यादा संभावित होगा, किसके द्वारा सबसे ज्यादा संज्ञानात्मक विकास होगा? पंद्रहवें क्वेश्चन में सही विकल्प का चुनाव कीजिए। पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, कौन सा विकल्प सही है? क्वेश्चन अच्छा है मेरे हिसाब से, सही विकल्प बताना है आपको पंद्रहवें क्वेश्चन में। साथियों मैं आपको एक बात बता दूं, जहां पर भी शिक्षण से संबंधित की बेस्ट क्या रहेगा, तो अगर मूर्त अनुभव आ रहे हैं, मूर्त मतलब बालक अगर प्रत्यक्ष रूप से सीख रहा है तो वो हंड्रेड वन परसेंट सही आंसर होता है। और जहां पर वो मूर्त अनुभव वाला विकल्प नहीं है और वहां हो समृद्ध और विविध वातावरण, तो वही आपका राइट आंसर रहता है। समृद्ध वातावरण का मतलब क्या होता है, जहां पर बालक के अनुकूल वातावरण हो, जैसा वातावरण उसे चाहिए उससे भी अच्छा वातावरण मिल जाए तो ऑटोमेटिक बालक उस चीज को उस वातावरण में रहकर आसानी से सीख सकता है। थर्ड विकल्प सही है प्रश्न नंबर पंद्रह में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सोलह की ओर। तो सोलहवां क्वेश्चन साथियों ये देखिए, प्रश्न नंबर सोलह है, निम्न में से कौन क्रिया प्रसूत अनुबंधन के मूल मंतव्य का वर्णन करता है? अब देखो क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? बी एफ स्किनर के द्वारा दिया गया था। अब बी एफ स्किनर ने अपने सिद्धांत में जो बताया गया है, तो मूल चीज बतानी है आपको कि क्या बताया है, किस पर आधारित वो सिद्धांत है, किसका वर्णन वो करता है। विकल्प एक है, उपयुक्त परिस्थितियों में कोई भी प्राणी कोई भी अनुक्रिया सीख सकता है।
दूसरा विकल्प है प्राणी उन अनु-, अनुक्रियाओं को निर्गत करना सीख लेते हैं जो उनके लिए अधिकतम लाभकारी हो। तीसरा है व्यवहारों का रूपांकन क्रिया द्वारा होता है। और चौथा है व्यक्ति केवल तब सीखते हैं जब वे सीखना चाहे। तो जो पुनर्बलन का सिद्धांत इन्होंने दिया था साथियों, वैसे मूल रूप से पुनर्बलन का सिद्धांत तो हल्का है, लेकिन क्रिया प्रसूत अनुबंधन में भी क्रिया प्रसूत अनुबंधन में भी बी एफ स्किनर के द्वारा पुनर्बलन पर बल दिया गया था। तो इसका मूल, मूल चीज क्या है देखिएगा, मूल चीज है इसकी प्राणी उन अनुक्रियाओं को निर्गत करना सीख लेते हैं जो उनके लिए अधिकतम लाभकारी हो। मतलब हम उन्हीं क्रियाओं को सीखते हैं जो हमारे लिए लाभकारी होती है, जो हमारे लिए लाभकारी नहीं होती है, मतलब जो चीज़ें हमें संतुष्टि प्रदान या फिर पुनर्बलन का कार्य नहीं करती है हम उनको नहीं सीखते हैं। जैसे मान लीजिए इन्होंने किस पर प्रयोग किया था, स्किनर के द्वारा जो प्रयोग किया गया था बिल्ली पर। अब उसमें क्या किया था, बिल्ली को अंदर जो उनके द्वारा स्किनर बॉक्स बनाया गया था तो उसमें एक लीवर, सॉरी बिल्ली क्या चूहे पर प्रयोग किया था, बिल्ली पर तो थॉर्नडाइक ने किया था। बहुत दिन हो गए कि प्रयोग से संबंधित, तो इधर उधर थोड़ा हो गया होगा। देखिए इन्होंने जो चूहे पर प्रयोग किया था तो इन्होंने इस स्किनर बॉक्स में इस चूहे को बंद कर दिया। अब ये जो चूहा है इधर उधर भगा, यहाँ पर एक लीवर था और यहाँ पर एक नाली, नाली थी और इसमें ये थाली रख दी यहाँ पर और ऊपर यहाँ भोजन रख दिया। जैसे ही इस लीवर को दबाया जाता था तो यहाँ से ये भोजन कहाँ आ जाता था, इस थाली में, और चूहा इसको खा लेता था। तो चूहा लीवर तभी दबाता था जब उसको पता चल गया कि इधर से भोजन मिला। जैसे पहली बार तो उसका यहाँ पे पैर पड़ गया तो भोजन मिला, फिर धीरे धीरे उसको पता चल गया कि यार इस पे जैसे ही पैर दबाएंगे वहां तुरंत इधर भोजन आ जाएगा। तो जब भी उसको भूख लगती, भूख लगती मतलब उसको भोजन की आवश्यकता है, तो वो पैर, पैर से इस लीवर को दबाता और इधर भोजन आ जाता। तो ये क्रिया क्यों कर रहा है वो, ये इसको क्यों सीखा, क्योंकि उससे भोजन की आवश्यकता पूरी हो रही है, संतुष्टि मिल रही है, लाभकारी है साथियों वो चीज़। इसलिए आपका जो यहाँ पर सेकंड विकल्प है वही राइट आंसर है प्रश्न नंबर यहाँ पर सोलहवें में। ठीक है, यहाँ पर थोड़ी मुझसे मिस्टेक हुई थी कि भाई बिल्ली पर प्रयोग किया, तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं आपसे। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सत्रह की ओर। सत्रहवां क्वेश्चन साथियों, प्रश्न नंबर सत्रह है, चिंतन प्रारंभ होने के लिए क्या आवश्यक है? पूर्व अनुभव आवश्यक है, भाषा आवश्यक है, तर्क आवश्यक है और समस्या आवश्यक है। इन चारों चीजों में से जब भी हम किसी भी विषय के ऊपर चिंतन करते हैं, चिंतन आरंभ करते हैं, तो हमारी सबसे मुख्य जो चीज है चिंतन के लिए वो होती है समस्या। समस्या आने पर ही हम किसी भी चीज के बारे में चिंतन आरंभ करते हैं। जैसे मान लीजिए अभी रीट का पेपर होने में दिक्कत हो रही है, जैसे कोरोना का ये टाइम चल रहा है, उस ऊपर से सरकार भी कहीं ना कहीं इसके लिए बहुत हद तक जिम्मेदार है। तो अब हमें चिंता होती है बार बार, हम ये सोचते हैं कि अरे यार पेपर कब होगा, कैसे क्या होगा, कितने दिन लगेंगे, बहुत सारी चीज़ें दिमाग में आती है। अब मान लो अगर पेपर हो जाता तो फिर क्या हम ये सोचते कि पेपर कब होगा? नहीं सोचते। मतलब जब तक हमारे सामने समस्या नहीं आती है तब तक चिंतन नहीं होता है। जिसे पेपर हो जाएगा फिर क्या सोचेंगे, रिजल्ट कब आएगा, कट ऑफ कितनी जाएगी, मेरे कितने क्वेश्चन सही है, मेरे कितने नंबर आएंगे, मुझे कौन सा जिला मिलेगा, मुझे कौन सा स्कूल मिलेगा, मेरी ज्वाइनिंग कब होगी इत्यादि। तो ये चीज़ें धीरे धीरे बदलती रहती है, जैसे जैसे व्यक्ति के सामने समस्या आती है चिंतन का स्वरूप भी बदलता रहता है। विकल्प नंबर चार सही है आपके प्रश्न नंबर सत्रह में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर अट्ठारह की ओर। अठारहवां क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अट्ठारह है, एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए। इसका अर्थ है कि इनके पास पर्याप्त धन संपदा होनी चाहिए ताकि शिक्षण में उसे काम ले सके। उनका अधिकारियों के उच्च स्तर तक संपर्क होना चाहिए। उनको अपने विद्यार्थियों की समस्या का हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए और विद्यार्थियों के बीच उनकी प्रसिद्धि होना चाहिए। तो साधन संपन्न, साधन संपन्न शिक्षक, अगर हम यूँ कहते हैं ना कि वो शिक्षक साधन संपन्न है, इसका मतलब यूँ नहीं है कि वो ज़्यादा पैसों वाला है, वो गलत है। इसका मतलब ये है कि वो खुद के, उनके जो विद्यार्थी है उनकी समस्या का हल आसानी से कर सके, इतना ज्ञान उसके अंदर होना चाहिए। शिक्षक का जो साधन संपन्न होना है, शिक्षक की जो मूल पूंजी है वो धन नहीं है, वो उसका ज्ञान है साथियों, ठीक है। उस ज्ञान से ही वो विद्यार्थियों का जीवन प्रकाश में करता है। विकल्प नंबर थर्ड सही है प्रश्न नंबर अट्ठारह में। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर उन्नीस पे आते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? वंशानुक्रम का, का लिखा था ना, का नियम नहीं है। समानता का नियम, भिन्नता का नियम, प्रत्यागमन का नियम और अभिप्रेरणा का नियम। देखिए समानता का नियम क्या कहता है कि जैसे माता पिता होंगे वैसे उनकी संतान होगी, तो ये तो वंशानुक्रम का नियम है। भिन्नता का नियम, प्रत्यागमन का नियम, दोनों वंशानुक्रम के ये भी नियम है, लेकिन अभिप्रेरणा का नियम कोई वंशानुक्रम का नियम नहीं है। फोर्थ विकल्प आपके उन्नीसवें क्वेश्चन में सही है। अब आज का अंतिम और बीसवां क्वेश्चन, लेकिन वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना नहीं भूले साथियों, क्योंकि आप लाइक करते नहीं हो और मुझे पता है कि पचास प्रतिशत लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं चाहो तो नहीं कर सकते। कोई टैक्स तो लगता नहीं है इस पे कि भाई कर दिया तो टैक्स लगना चालू हो जाएगा आपके। प्रश्न नंबर बीस है, गोलमैन निम्न में से किससे संबंधित है? सामाजिक बुद्धि, संवेगात्मक बुद्धि, आध्यात्मिक बुद्धि और सामान्य बुद्धि।
डेनियल गोलमैन का नाम सभी ने सुन रखा होगा। इन्होंने देखो, डेनी गोलमैन संवेगात्मक बुद्धि के जनक हैं डेनियल गोलमैन। संवेगात्मक बुद्धि के जनक कौन है? Daniel Goleman. यहाँ आपका सेकंड विकल्प सही है, लेकिन संवेगात्मक बुद्धि के बारे में सबसे पहले बताने वाले थे सेलोवी एवं मेयर। सेलोवी एवं मेयर के द्वारा संवेगात्मक बुद्धि के बारे में सर्वप्रथम बताया गया था, किंतु संवेगात्मक बुद्धि पर विस्तृत अध्ययन और इसका सर्वाधिक विकास गोलमैन ने किया, इसलिए इसका जनक गोलमैन को माना जाता है। तो सेलोवी और, और मेयर ये भी संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है, गोलमैन भी संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है। सबसे पहले इस बुद्धि के बारे में सेलोवी एवं मेयर ने बताया, लेकिन सर्वाधिक विकास गोलमैन ने किया था साथियों, इसलिए संवेगात्मक बुद्धि के जनक गोलियन गोलमैन माने जाते हैं। यहाँ पर आपका जो दूसरा विकल्प है, गोलमैन का संबंध संवेगात्मक बुद्धि से है, वही राइट आंसर है। तो कैसे लगे क्वेश्चन जरूर बता कर जाए, और कितने क्वेश्चन सही हुए वो भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में।